स्वस्थ मात्रित्व और शिशो मृत्युदर में कमी लाने संपूर शिका करन, पोशन आहार की उपलब्धता सुनिशित करने और लिंग भेज समाप्ती के उद्देश से बालको प्रबंधन ने ममता परियोजना शुरू की है इसके तहट ग्राम सोनपूरी में पोशन और स्वास्थ जागरुपता शिविर का आयोजन किया गया इसका उद्घाटन कोरबा जिला महिला एवं बालवी का सधिकारी सुष्री रेनुप्रकाश ने किया उन्होंने बालको की इस पहल की सरहना की परियोजना का क्रियानवायन गय सरकारी संगठन स्रोथ द्वारा किया जा रहा है पोशन और स्वास्थ जागरुपता शिविर का उद्घाटन कोरबा जिला महिला एवं बालवी का सधिकारी सुष्री डेनुप्रकाश ने किया उन्होंने कहा कि बालको की पहल से लोगों में पोशन और स्वास्थ की पती जागरुपता का संचार होगा में विचार में अगर ऐसा सभी अगनबाडी या एक ग्राम में लाके या कुछ ग्राम में लाके ऐसा कारिक्रम किया जाए तो हम कुपोशन और जो स्वास्थ जागरुपता परिशानिया है या जो प्रॉब्लम्स हैं तो सुझाने में इस्चारी काम्याब होंगे मैं बालको को एक बर जरूर धनेवाद करना जाएंगी कि शाषा की उप्मत बड़ी एक जो लक्ष है उसको पूंद करने में मदद करने हैं बालको समुदाइक विकास विभाग प्रमुक्ष्रियार के खेर ने कहा कि बालको प्रबंधन स्वास्थ के साथ सक्षा स्वालंबन कृष्रियादिस संबंधित अनिक योजनाओं का संचालन कर रहा है जिससे लोगों को उनकी जवरत के मताबिक साहता मिल रही है उन्होंने ग्रामिनों से बालकों की योजनाओं का लाब उठाने की अपिल की शिविर में महिलाओं और बच्चों का स्वास परिक्षन कर उन्हें दवाईयां दी गई स्वास्क्रिप्रती जागरुकता विख्षित करने की दिश्टी से शिविर में पोशक भोज्य पदार्थों की बदशने भी लगाई गई थी दो वर्गों में स्वास्त शिशु परतियोगिता हुई जिसमें सोनपुरी के अलावा तरही डान और जाम बाहर आगनबाडी केंद्रों के लगभग 200 बच्चों ने भाग लिया स्वास्त शिशु को पुरस्क्रिद भी किया गया कर दो स्वास्त बड़िया